Hi everyone, welcome back to my YouTube channel IAS Point. So today we will know about adjectives of number. कल मैंने आपको Adjective ऑफ क्वांटिटी के बारे में डिफाइन किया हुआ था, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा Adjective ऑफ Number है। इसमें हम जानेंगे कि Adjective ऑफ Number होता क्या है, और इस वीडियो में बाद में मैं ये भी बताऊंगी कि what is the differences between adjective of quantity and adjectives of number, यानी कैसे हम पहचानेंगे कि Adjective ऑफ Number ये है या Adjective ऑफ क्वांटिटी। क्योंकि कल ही मैंने आपको बताया था कि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो कि Adjective ऑफ क्वांटिटी में भी रहते हैं एंड कुछ वर्ड्स वही वर्ड्स ऐसे भी हैं जो कि Adjective ऑफ Number भी में भी रहते हैं। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि Adjective ऑफ Number है या Adjective ऑफ क्वांटिटी है। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। Here is the definition of adjectives of number. Adjective showing the number of nouns or pronouns is called adjective of number. यानी जो Adjective ऑफ Number होता है वो हमारा नाउन या प्रोनाउन दोनों को, दोनों की क्या करता है, संख्या को बताता है। या आप बोल सकते हो कि adjectives of number show how many persons or things are meant और in what order a person or thing stands. It means कि Adjective ऑफ Number से व्यक्तियों या वस्तुओं की संख्या या क्रम का बोध होता है। एक अगर इजी लैंग्वेज में आप अगर समझना चाहो तो ये होता है कि adjectives of number answer the questions. जो Adjective ऑफ Number का मतलब क्या होता है, ये आंसर द क्वेश्चन, ये मतलब पूछता है कि ये कितना है। जैसे मैंने बोला कि how many pencils are there in the box, तो हाउ मेनी पेंसिल्स, अब यहाँ पे पेंसिल हमारा क्या है, नाउन है। मैंने आपको बताया था कि जो uh, किसी पर्सन का नेम है, यानी कोई पर्सन, प्लेस, थिंग, ये सारी चीज़ें के नेम को हम क्या बोलते हैं, नाउन बोलते हैं। तो पेंसिल हमारा थिंग है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछा कि how many pencils are there in a in the box. तो इसका आंसर ये हमें पता है कि पेंसिल जो है वो काउंटेड है, हम इसको काउंट कर सकते हैं, ये एक है या दो है या तीन है। तो इसका आंसर मैं भी बोल सकते हैं कि there are six pencils in the box. तो पेंसिल्स को हम काउंट कर सकते हैं, यानी जहाँ नंबर आए, यानी जहाँ क्रम आए, तो इसका वो हमारा क्या होता है, Adjective ऑफ Number होता है। Adjective ऑफ Number में जैसे हमारा few, no, many, some, enough, several, all, one, two, first, second, ये सारे हमारा क्या होता है, Adjective ऑफ नंबर्स होते हैं। जैसे इसमें से कुछ वर्ड जैसे हमारा मेनी हो गया, सम हो गया, एनफ हो गया, ये हमारे Adjective ऑफ क्वांटिटी में भी आते हैं। बट इसको हम कैसे जानेंगे कि ये हमारा Adjective ऑफ क्वांटिटी है या Adjective ऑफ Number है, ये तो हालांकि मैं आपको बता दूंगी। जैसे यहाँ पे एक लिखा हुआ है कि ऑल मेन मस्ट डाई, तो ऑल मेन यानी सभी आदमी एक को एक ना एक दिन मरना ही है। तो यहाँ पे मेन, अब यहाँ पे देखिए आदमी को हम गिन सकते हैं, ये हमारा काउंटेड होता है। ये आप याद रखिए कि जो भी Adjective of Number होता है ये हमारा काउंटेड होता है। हम उसमें क्या करते हैं कि किसी भी जो हमारा नाउन या प्रोनाउन होता है, हम उसमें अगर उसको हम काउंट कर लें तो हमारा वो Adjective of Number है। अगर वो नाउन, मतलब आप बोल सकते हो अगर हम उसको काउंट ना कर सके तो हमारा Adjective ऑफ क्वांटिटी होता है। जैसे यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हैं, आई रोट टू लेटर्स, अब यहाँ पे मैंने दो लेटर्स को लिखा, अब यहाँ पे आई रोट टू लेटर्स, अब लेटर है तो हम इसको काउंट कर सकते हैं, यानी एक लेटर है या दो लेटर या तीन लेटर है। इसी तरह जैसे है फ्यू कैट्स लुक वेल, अब यानी फ्यू कैट्स, अब यहाँ पे कुछ कैट्स है, जैसे कि अब, अब फ्यू जो वर्ड है वो हमारा Adjective ऑफ क्वांटिटी में भी आता है और Adjective ऑफ Number में भी आता है। तो यहाँ पे कैट जो है हम उसको काउंट कर सकते हैं, जो हमारा नाउन है वो हमारा काउंटेड है, सॉरी काउंटेबल है। हम उसको अगर जिस चीज़ को हम काउंट कर लें वो हमारा Adjective ऑफ Number होता है। तो हम कैट को काउंट कर सकते हैं कि एक है कि दो है कि तीन है, इसी तरह। तो जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है कि दी, लास्ट में this shop will remain open twenty four hours a day, यानी यहाँ पे जो है ये शॉप जो है वो चौबीस घंटे दिन में खुला रहता है। तो यहाँ पे, यहाँ पे एक घंटे दो घंटे हम इसको भी काउंट कर सकते हैं। तो ये सारे हमारे क्या होते हैं, Adjectives ऑफ Number होते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है कि मोस्ट बॉयज़ लाइक क्रिकेट, यानी मोस्ट बॉयज़, अब यानी बॉयज़ तो हमारा नाउन है एक, तो हम काउंट कर सकते हैं इसको कि हाँ ये नहीं है कि आ, मैं मतलब जैसे दूध की तरह नहीं है, पानी की तरह नहीं है कि ये हम इसको काउंट नहीं कर सकते। तो बॉयज़ को हम काउंट कर सकते हैं, इसलिए हमारे क्या है Adjective ऑफ Number है। यहाँ पे जैसे है I have learn many languages, अब लैंग्वेजेस में मतलब एक लैंग्वेज भी आप सीख सकते हो, दो, लेकिन यहाँ पे मेनी लैंग्वेज है तो मतलब इट मीन्स क्या है कि more than one, more than two, more than three, तो जितना भी वो सीखा है उसको हम काउंट कर सकते हैं। तो ये सारा हमारे क्या है, Adjectives ऑफ Number है। ये जो वर्ड्स है जैसे few, no, many, some, enough, ये जो है वो Adjective ऑफ क्वांटिटी में भी आते हैं। तो बट अगर इनमें से, से कुछ का प्रयोग आप बोल सकते हो मात्रा या परिमाण का बोध कराने में आता है, तो ऐसी स्थिति में जब ये आए तो हमारे ये Adjective ऑफ क्वांटिटी कहा जाएगा, ना कि Adjective ऑफ Number. जैसे मैंने और एग्जांपल्स लिखा हुआ है कि she sang five songs on the annual function ceremony. जैसे मैंने यहाँ पे बोला कि दी मैंने यहाँ पे पढ़ा, तो मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पे मैंने द और दी क्यों पढ़ा। द हम तब पढ़ेंगे जब हमारा द के बाद यानी टी एच ई के बाद कोई कॉन्सोनेंट का साउंड हो तो हम वहाँ पे द पढ़ेंगे। बट अगर हमारा वॉल साउंड हो तो यहाँ पे जैसे हमारा ए ई आई ओ यू होता है ना, अ से लेके अह तक स्वर जो होते हैं, अगर वहाँ से हमारा कुछ प्रोनाउंसिएशन होता है तो हम उसको दी पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जैसे हमारा है कि She sang five songs on the annual function ceremony, यानी वो एनुअल फंक्शन पर पाँच सॉन्ग्स को गाई। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, इसी तरह ये हमारा काउंटेबल सॉन्ग्स है। यहाँ पे फाइव आया है, इसलिए हमारा क्या है, ये हमारा Adjective of Number है। जैसे यहाँ पे most girls participate in a knitting competition, तो यहाँ पे हमारा क्या है, मोस्ट गर्ल्स है, तो ये भी हम इसको काउंट कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि जो Adjective of Number के अंतर्गत आने वाले शब्द, जैसे हमारा one, two, three, four etcetera, इन सबको हम क्या बोलते हैं, कार्डिनल्स बोलते हैं, कार्डिनल्स नंबर होते हैं। जैसे जो हमारा one, two, three, four, five, six, seven ये सब आता है, वो हमारा कार्डिनल नंबर होता है। और अगर first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth ऐसा है तो उसको हम ऑर्डिनल्स नंबर बोलते हैं। अब आप बोलोगे कि ये कार्डिनल और ऑर्डिनल नंबर होता क्या है, तो cardinal number that says how many of something like one, two, three, यानी जो कार्डिनल नंबर होता है वो बोलता है कि uh, कितने, मतलब जैसे कितने, हाउ मेनी, तो कितने, यानी एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पाँच हो सकता है, ऐसे कितने का मतलब यही हम बोलते हैं कि भाई कितने पर्सन थे, कितने एप्पल्स हैं, कितनी गर्ल्स वहाँ जाएंगी, तो इसका जवाब हम वन टू थ्री में ही देते हैं, देते हैं, तो उसको हम कार्डिनल नंबर बोलते हैं। एंड ऑर्डिनल नंबर क्या होता है, Ordinal number is a number that tells the position of something in a list such as first, second, third. Ordinal number हम उसको बोलते हैं जो कि हमारा कोई पोजीशन शो करे, जैसे होता है ना कि फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, तो वो हमारा पोजीशन शो करता है, इसलिए हमारा ऑर्डिनल नंबर हुआ। एंड वन मोर थिंग कि adjective of quantity, adjective of quantity और Adjective of Number में कुछ शब्द ऐसे भी हैं जिनका प्रयोग प्रोनाउन के रूप में भी होता है, बट इस स्थिति में हम इनके साथ कोई नाउन प्रयोग नहीं रहता। जैसे कि many of them were killed. अब मेनी ऑफ देम ये हमारा क्या है, uh, ये हमारा इंडेफिनिट प्रोनाउन है, sorry, many of them were killed. अब यहाँ पे देम हमारा क्या है, प्रोनाउन है। जैसे या फिर वो मैं बोलेगी some of them are absent, तो some of them are absent, अब यहाँ पे सम हमारा क्या है, इंडेफिनिट प्रोनाउन है। तो जैसे Adjective ऑफ क्वांटिटी और Adjective of Numbers में भी कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो कि प्रोनाउन के रूप में भी होता है और इनके साथ हमारा कोई भी नाउन प्रयोग नहीं हुआ होता। जैसे मैं आपको बता दूं कि आ, कुछ मैंने से आपको बोल दिया कि some boys are coming today. अब some boys are coming today, अब यहाँ हमारा क्या है, Adjective of Number होगा। क्यों? क्योंकि हमारे ये काउंटेड है। या फिर जैसे बोले सम आर बॉर्न ग्रेट, अब यहाँ पे सम, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सम हमारा प्रोनाउन हो जाएगा और एज ग्रेट हमारा क्या हो गया, Adjective ऑफ क्वालिटी हो जाएगा। ओके, मैं यहाँ पे आपको डिफरेंसेस बता दूं कि what is the differences between adjective of quantity and adjective of number, यानी कैसे हम पहचानेंगे कि हमारा Adjective of Number है या Adjective ऑफ क्वांटिटी है। तो adjective of quantity show the Approximate quantity of noun, whereas adjectives of number express the exact number of the noun in a sentence. यानी Adjective ऑफ क्वांटिटी जो होता है वो सिर्फ मात्रा को वो करता है कि यानी ये वो कितना हो सकता है। जैसे कि मैं बोली कि how much water are there in a bottle, तो हाउ मच बॉटल, अब हाउ मच का मतलब क्या हो गया ये, या फिर जैसे मैं बोल दी कि how much sugar should I put in your tea, अब how much sugar should I put in your tea, अब यहाँ पे शुगर क्या, हम एक दो शुगर तो ऐसे करते नहीं हैं, तो यहाँ पे हमारा मात्रा मैं पूछ रही हूँ कि हमें कितना, अ, मतलब टी में शुगर डालना चाहिए। या फिर जैसे मैं बोले कि how much water in there is there in a bottle, तो यहाँ पे ये मात्रा बता रहा है कि पानी कितना होना चाहिए, तो जाहिर सी बात है इसका हमारा आंसर क्या होगा कि, अ, there are some water in the bottle, तो वो हमारा Adjective ऑफ, अ, क्वांटिटी हो जाएगा। जहाँ मात्रा का बोध हो, आप ये जान लीजिए जहाँ मात्रा का बोध हो वहाँ पे हमारा Adjective ऑफ क्वांटिटी का यूज़ होता है। और जहाँ नंबर को शो करे, जैसे मैंने बोला कि how many children went to the zoo, अब हाउ मेनी चिल्ड्रन, अब यहाँ पे क्या है ये नंबर को शो कर रहा है, यानी ये नम-, मतलब हो सकता है कि वो दस स्टूडेंट्स भी गए हों, अ, पंद्रह स्टूडेंट्स भी गए हों या पंद्रह बच्चे गए हों, तो वो हमारा क्या होगा, अ, वो Adjective ऑफ Number हो सकता है। Okay, next thing, adjective of number is used with countable nouns, whereas adjective of quantity is used with uncountable nouns. यानी Adjective ऑफ Number जो होता है वो काउंटेबल नाउन के यू-, साथ यूज़ होता है, यानी एक दो तीन, यानी जिसको हम काउंट कर सकें। और Adjective ऑफ क्वांटिटी जो होता है वो हमारा अनकाउंटेबल नाउन्स होता है, यानी ये, वो उसको हम काउंट नहीं कर सकते, तो हमारा Adjective ऑफ Number हो गया, सॉरी Adjective ऑफ क्वांटिटी हो गया। तो अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो please like share and comment करना ना भूलें। Thank you so much.